उड़ान, अपने हक के लिए आज़ादी की लड़ाई। मम्मा, मुझे अभी शादी नहीं करनी है और पापा से कह दो मैं बाहर जाकर ही पढ़ाई करूँगी। मुझे अब यहाँ नहीं रहना। मैं जो करना चाहती हूँ वो शहर में रहकर ही पूरा होगा। आप लोग इतनी सी बात क्यों नहीं समझना चाहते? गुस्से से चिल्लाते हुए नेहा अपनी माँ राधा को कहती है। राधा तेज आवाज़ में नेहा को समझाते हुए बोली, हम लोग समझना नहीं चाहते या तू समझना नहीं चाहती नेहा? अरे कितनी बार तुझे एक ही बात बार बार समझानी पड़ेगी कि हमारे खानदान की बेटियाँ बाहर जाकर पढ़ाई नहीं करती हैं। ये पीढ़ियों से चली आ रही इस घर की परंपरा है जिसे बदलना नहीं जा सकता। ये बात तू भी अपने दिमाग में बैठा ले। और हाँ, छोड़ दे ये सब शहर जाकर पढ़ाई करने का सपना। नेहा चिढ़ते हुए बोली, आखिर मम्मा क्यों क्यों नहीं बदला जा सकता? क्यों आप लोग बेटियों को बाहर भेजने से डरते हैं? क्यों इस घर का सिर्फ बेटा ही बाहर जाकर अपने सपने पूरा कर सकता है तो सिर्फ बेटियां क्यों नहीं? क्यों इस घर में बेटियों पर पाबंदी लगाई गई है और उनके सपनों को कुचला गया है? आखिर क्यों मम्मा? नेहा ने एक पल में ही मानो अपनी माँ के सामने सवालों की बौछार करना शुरू कर दिया हो, जिसका एक भी जवाब राधा के पास नहीं था। आखिर राधा बोले भी तो क्या बोले? वह एकदम शांत खड़ी अपनी बेटी नेहा की बातें सुने जा रही थी। तभी पीछे से नेहा की तेज आवाज़ सुनकर दादी वहां आ गई। नेहा दादी को देखकर पूछने लगी, बोलो ना दादी, आप तो इस घर की सबसे बड़ी हैं, आप बोलेंगी तो पापा आपकी बात नहीं टालेंगे। प्लीज़ दादी, आप बोलो ना पापा को, मुझे फैशन डिज़ाइनिंग का कोर्स करना है, मुझे अपने सपने पूरे करने हैं दादी, मुझे शहर जाना है, प्लीज़ दादी। नेहा ने अपनी दादी को बेड पर बैठाया और उनका हाथ पकड़कर जिद करने लगी। दादी एकदम से नेहा का हाथ झटककर गुस्से से बोली, पागल हो गई है का छोरी? तुझे कब से तेरी माँ समझा रही है, तेरे दिमाग में ये बात क्यों नहीं घुस रही है? तेरे पापा और दादाजी ने जो बोल दिया सो बोल दिया, बस वही होके रहेगा। अब इस बात पर ज़्यादा बहस नहीं होगी। वैसे भी तुझे पढ़ लिख कर कौन सा झंडा गाड़ने हैं, करने तो तुझे वही काम है, चूल्हा चौका बर्तन, फिर काहे को दिमाग पर जोर दे रही है? दादी मुंह बनाते हुए बोली, तू छोरी है छोरी, छोरी बन के रहना, जा जाकर माँ के साथ चौका में हाथ बटा, कुछ काम सीख जाएगी तो मायके का नाम होगा, बड़ी आई फैशन डिज़ाइनर बनने वाली। दादी की यह दिल दुखा देने वाली बात सुनकर नेहा की आंखों में आंसू आ जाते हैं। वो शांत होने की बजाय और जोर से चिल्लाकर बोलती है, आखिर क्यों दादी, हमारे यहाँ ही ऐसा क्यों होता है? हम लड़कियों को क्यों हक नहीं है बाहर जाकर पढ़ने का? क्या हम इंसान नहीं हैं? क्या हमें दर्द नहीं होता? हमारा भी मन करता है अपने सपने पूरा करने का, खुद के लिए जीने का, कुछ कर दिखाने का। दादी एकदम से नेहा पर चिल्लाते हुए बोली, पागल मत बन छोरी, छोरियां हमेशा पराई होती हैं। हमारे यहाँ की छोरियां मायका छोड़कर सीधा ससुराल ही जाती हैं। नेहा एकदम से उठी और गुस्से में बोली, मुझे दूसरी छोटी बुआ नहीं बनना है। आप सब लोगों ने मिलकर उनकी ज़िंदगी को नरक बना दिया, पर मैं अपने साथ ऐसा नहीं होने दूंगी। मैं अपने सपने के साथ समझौता नहीं करूंगी। छोटी बुआ भी पढ़ लिख कर एक डॉक्टर बनना चाहती थी, पर आप लोगों ने उनके सपनों की बलि चढ़ा दी और जीवन भर के लिए घुटन दे दी। उनकी शादी एक ऐसे घर में करवा दी जहां घुट घुट कर जीने के अलावा उनके पास कोई और दूसरा रास्ता नहीं रहा। ना घर देखा ना परिवार, बस जिम्मेदारियों से छुटकारा पा लिया। एक एक पैसे के लिए दूसरे पर मोहताज हैं वो। ये सब कहते कहते नेहा गुस्से में कांपती हुई आंखों से अंगारे बरसा रही थी। ऐसा लग रहा था मानो जैसे शांत ज्वालामुखी एकदम से फट पड़ा हो। तभी उसकी माँ राधा बोली, नेहा चुप कर, भगवान के लिए चुप हो जा वरना। ऐसा कहते हुए राधा नेहा का हाथ खींचकर कमरे से बाहर जाने लगती है, पर नेहा राधा का हाथ छुड़ाकर फिर से चिल्लाते हुए बोलती है, आखिर क्यों मम्मा, क्यों चुप हो जाऊं मैं? आज सच नहीं तो कल सबके सामने आना ही है। मैंने देखा है बुआ को उस घर में घुटते हुए, मन को मारते हुए, इच्छाओं को दबाते हुए, उनके ख्वाबों को टूटकर बिखरते हुए। बुआ ज़िंदगी जी नहीं रही हैं, बल्कि ज़िंदगी का बोझ ढो रही हैं और मैं उनके जैसी बिल्कुल ज़िंदगी नहीं जी सकती। मैं घुट घुट कर मरना नहीं चाहती। मैंने सोच लिया है, मैं तब तक शादी नहीं करूंगी जब तक मैं अपने पैरों पर खड़ी नहीं हो जाती, ताकि किसी के सामने भीख ना मांगनी पड़े। और मम्मा आप आप भी तो ना वही ज़िंदगी जी रही हो, फिर भी आप मेरी तकलीफ़ क्यों नहीं समझ रही हो? अब चुप कर नेहा, वरना। कहते हुए राधा नेहा को थप्पड़ मारने के लिए जैसे ही हाथ उठाती है, वैसे ही उसके दादाजी आ जाते हैं और राधा का हाथ पकड़ लेते हैं और कहते हैं, क्या करने जा रही थी बहू? जवान बच्ची पर कोई इस तरह से हाथ उठाता है क्या? सिर झुकाए राधा बोलती है, पर बाबूजी वो नेहा। मैंने सब सुन लिया बहू, और मुझे दुख है कि मेरी लाडली बेटी ज़िंदगी जी नहीं रही है, बल्कि ज़िंदगी का बोझ ढो रही है। मैं गलत था बहू, लेकिन इस बात का एहसास अब मुझे हो गया है, इसीलिए अब मैं अपनी पोती के सपनों के साथ कोई समझौता नहीं करूँगा, बल्कि उसके सपनों को साकार करने में इसकी मदद करूँगा। लड़का हो या लड़की, उसे अपने सपने पूरे करने का पूरा अधिकार है और मैं अपनी पोती को इस अधिकार से वंचित नहीं रहने दूंगा। दादाजी ने नेहा के सर पर हाथ रखते हुए बोले, मेरी पोती जल्द से जल्द शहर जाएगी और अपने अधूरे सपनों को पूरा करेगी। नेहा खुश होकर बोली, सच में दादाजी? दादाजी भी खुश होकर अपने सर को हाँ में हिलाते हुए नेहा को गले से लगा लेते हैं। दोस्तों, ये कहानी सिर्फ कहानी नहीं है। आज भी ऐसे बहुत से घर हैं जहां नेहा की तरह ही लड़कियों को आगे बढ़ने से रोका जाता है। किसी को समाज का डर है तो किसी को माहौल का। कुछ लड़कियां नेहा की तरह ही अपने अधिकार के लिए लड़ जाती हैं और कुछ अपने सपनों को मारकर चुप हो जाती हैं। यदि है जज्बा कुछ कर दिखाने का तो बैठे क्यों हो, आगे बढ़ो। यही तो मौका है अपनी सफलता के लिए ऊंची उड़ान भरने का।
आपके इस कहानी के बारे में क्या विचार हैं, हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट टाइम एक अच्छी वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय श्री कृष्णा एंड जय श्री।